अस्सलामुअलैकुम, I hope everyone is doing great. इस वीडियो में हम जम्मू एंड कश्मीर जीके का दूसरा टॉपिक कंप्लीट करेंगे और वो टॉपिक है economy of Jammu and Kashmir, और इस टॉपिक को भी हम वन शॉट में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। लेकिन टॉपिक पे आने से पहले एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन, और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि विलेज लेवल वर्कर या जिसका दूसरा नाम होता है पंचायत सेक्रेटरी, ठीक है, इसके पोस्ट्स jkssb ने एडवर्टाइज किए हैं और जो एस्पिरेंट्स इंटरेस्टेड हैं वो सिक्स्थ ऑफ जून 2020 से फॉर्म 2022 से फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका ऑफिशियल Syllabus अभी आउट नहीं हुआ है, तो आप, आपको ऑफिशियल Syllabus के आउट होने का वेट नहीं करना है। आपको जो कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं Graduate लेवल पोस्ट्स के, वो आपको आज से ही प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देना है। कौन-कौन सा सब्जेक्ट आपको, आपको प्रिपेयर करना है? General science, English, computer, Jammu and Kashmir GK, geography, history, quants and reasoning, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7। फिलहाल आप ये सब सात सब्जेक्ट्स प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दो। जब Syllabus आउट होगा, इसके बगैर जो टॉपिक्स वहाँ पे दिए होंगे आप वो टॉपिक्स भी प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। इसके बगैर मुझे लगता है इकोनॉमिक्स के कुछ टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने होंगे और पॉलिटी के शायद कुछ टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने होंगे। ये दो सब्जेक्ट्स आप फिलहाल के लिए छोड़ दो, जब Syllabus आएगा तब आप इन दोनों को देख लेना। जो सात सब्जेक्ट इससे पहले मैंने बताए वो आप प्रिपेयर करना आज से ही स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो ये थी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन। अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे, जो कि है economy of Jammu and Kashmir. इस टॉपिक पे jkssb ने सबसे कम क्वेश्चन पूछे, या तो मैं यूँ कहूँ कि ना, ना के बराबर क्वेश्चन पूछे हैं, लेकिन फिर भी हम इस टॉपिक को छोड़ेंगे नहीं, इस टॉपिक को हम देखेंगे। जो भी मैं आपको इस टॉपिक में बताऊंगा आपको बस वही इस टॉपिक से पढ़ना है, उसके बगैर आपको कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो let us begin. सबसे पहले हम देखेंगे कि GDP of Jammu and Kashmir कितना है और इसकी ट्रेंड क्या है। अगर आप ये, अ, जो बार ग्राफ दिया हुआ है इस स्लाइड पे, अगर आप ये देख पा रहे हो तो आप ये देखोगे कि जो जीडीपी है एट करंट प्राइसेस वो हर साल इंक्रीज हो रहा है for Jammu and Kashmir. GDP at current prices का मतलब क्या होता है? मतलब जो जीडीपी हम मार्केट प्राइस पे कैलकुलेट करते हैं उसको बोलते हैं जीडीपी एट करंट प्राइसेस, ठीक है। इसका दूसरा नाम होता है नॉमिनल जीडीपी। अगर आप जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस, जिसको हम रियल जीडीपी बोलते हैं, उसका बार ग्राफ देखोगे तो वो भी आपको दिखेगा कि वो भी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। ये ट्रेंड आपको यहाँ से देखना है, इसलिए मैंने ये बार ग्राफ यहाँ पे पेस्ट किया है, ठीक है। तीन सेक्टर्स होते हैं इकोनॉमी में, नॉर्मली तीन होते हैं, तीन से ज़्यादा भी होते हैं लेकिन नॉर्मली तीन होते हैं। एक प्राइमरी सेक्टर, दूसरा सेकेंडरी सेक्टर, तीसरा टर्शरी सेक्टर या जिसको, जिसका दूसरा नाम होता है सर्विसेज सेक्टर, ठीक है। ये आपको याद रखना है। जो जम्मू एंड कश्मीर का सर्विसेज सेक्टर है या सर्विस सेक्टर है वो जे एंड के जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करता है, कितना? 56%, ठीक है। इंडस्ट्री 27.8% कंट्रीब्यूशन और एग्रीकल्चर 16% कंट्रीब्यूट करती है इन द स्टेट्स जीडीपी, ठीक है। टूरिज्म सेक्टर जो है इसमें ह्यूज पोटेंशियल होने के बाद भी ये 6.98% ही कंट्रीब्यूट करता है स्टेट जीडीपी में, ठीक है। और जो जम्मू एंड कश्मीर का, अ, टूरिज्म है, आपको ये जान के हैरानी होगी कि जो टॉप 10, अ, टूरिस्ट विजिटेड स्टेट्स हैं इंडिया की, उसमें जम्मू एंड कश्मीर फीचर नहीं होता है। मैं आपको एक, अ, रिपोर्ट दिखाता हूँ, ये है टूरिज्म मिनिस्ट्री की रिपोर्ट है ये। आप देखो कि जो डोमेस्टिक टूरिस्ट विजिट्स हैं उसमें 10 स्टेट्स ये हैं और जो फॉरेन टूरिस्ट विजिट्स हैं टॉप 10 स्टेट्स ये हैं। आप इसमें भी जम्मू एंड कश्मीर ढूंढो, इसमें भी जम्मू एंड कश्मीर ढूंढो, ना आपको यहाँ मिलेगा ना आपको यहाँ मिलेगा। ये आपको याद रखना है कि Jammu and Kashmir top 10 tourist visited states में नहीं आता है या यूटीज में नहीं आता है, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ के हालात रिस्पॉन्सिबल हैं या कुछ और रिस्पॉन्सिबल है, दैट इज़ डिबेटेबल, उस पर हम डिबेट कर सकते हैं, आर्ग्यू कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा अभी यहाँ पे पॉइंट है वो ये है कि J and K top 10 tourist visited states या यूटीज में नहीं आता है, ठीक है। हम थोड़ा सा अभी जीडीपी देखते हैं, जीडीपी क्या होता है, इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, ये थोड़ा सा हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। जो जीडीपी होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये क्या होता है, मान लो ये है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में चाहे कोई यहाँ का है चाहे कोई बाहर का है, वो दोनों जो गुड्स एंड सर्विसेज एक साल में प्रोड्यूस करेंगे उनका मॉनेटरी वैल्यू कितना है उसको बोलते हैं हम GDP of Jammu and Kashmir. ये आपको ऐसे समझना है, बिल्कुल सिंपल एंड ल्यूसिड लैंग्वेज में आपको कॉन्सेप्ट समझना है। ठीक है, मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि एक डोमेस्टिक टेरिटरी में जो एक साल में गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होते हैं, चाहे वो उस कंट्री या उस स्टेट के सिटीजन्स हों या फॉरेन नेशनल्स हों, कोई भी जो यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करता है, उन गुड्स एंड सर्विसेज का जो मॉनेटरी वैल्यू होगा एक साल में, उसको बोलते हैं हम उस कंट्री या उस स्टेट की जीडीपी। ऑल राइट, अभी हम देखेंगे कि जीडीपी के कितने मेथड्स होते हैं कैलकुलेट करने के। तो मैं आपको बता दूं कि हम तीन मेथड से जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहला मेथड होता है इनकम मेथड, जिसका दूसरा नाम होता है फैक्टर पेमेंट मेथड। ठीक है, और दूसरा मेथड होता है प्रोडक्ट मेथड, या जिसका नाम दूसरा नाम है आउटपुट मेथड। तीसरा जो मेथड होता है उसको बोलते हैं एक्सपेंडिचर मेथड। इनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। ये जो इनकम मेथड है या फैक्टर पेमेंट मेथड है, इससे हम कैसे जीडीपी कैलकुलेट करते हैं? इससे हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं जीडीपी इज इक्वल टू जो फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, land, labour, capital and entrepreneur, इनको जो पेमेंट्स मिलती हैं उनका हम एडिशन करते हैं, जो कि है rent plus wages plus interest plus profit. ठीक है, अगर हम इनका एडिशन करेंगे, ठीक है, ये आपको देगा जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट। ये हो गया पहला मेथड जिससे हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट से हम नेशनल इनकम तक कैसे पहुंच सकते हैं वो भी मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूं। अब मान लो हमारे पास आ गया GDP gross domestic product at factor cost. इसमें मैं अगर net factor income from abroad add कर दूं तो मेरे पास आएगा नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो मेरे पास आएगा gross national product at factor cost. ठीक है, ये मेरे पास आ जाएगा। इसके बाद <clears throat> ये जो gross national product at factor cost मेरे पास आया, gross national product at factor cost, इसमें मैं अगर डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास आएगा net national product at factor cost, जिसका दूसरा नाम होता है नेशनल इनकम। ठीक है, ये हो गया पहला मेथड जिससे हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं, और जीडीपी से हम फिर बाद में कहाँ पहुंचते हैं, नेशनल इनकम पे। ठीक है, ये मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया। अगर आपको ये समझ नहीं आया तो आप एक बार फिर से वीडियो को रिवाइंड करो, ठीक है, और इसको समझने की कोशिश करो।
इसके बाद जो हमारे पास दूसरा मेथड होता है वो मेथड होता है प्रोडक्ट मेथड, या जिसको बोलते हैं आउटपुट मेथड, ठीक है। इससे हम कैसे जीडीपी कैलकुलेट करते हैं? इससे हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं, या उसको बोलते हैं gross value added at market price, या जिसको बोलते हैं जीडीपी एट मार्केट प्राइस। और इसकी फॉर्मूला क्या होती है? Sales plus change in stock, change in stock minus intermediate consumption, ठीक है। ये इसकी फॉर्मूला होती है प्रोडक्ट मेथड से जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए। और ये जो फॉर्मूला है, थोड़ा सा मैं इसको और इलाबोरेट कर दूं। Gross domestic product at market price is equal to sales plus change in stock minus intermediate consumption. Intermediate consumption को इसलिए सब्ट्रैक्ट करते हैं बिकॉज चीज़ों की डबल काउंटिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये आप इकोनॉमिक्स में सीखोगे कि इसको सब्ट्रैक्ट क्यों करते हैं। और ये जो चेंज इन स्टॉक होता है ये किसके इक्वल होता है? ये होता है equal closing stock minus opening stock, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। तो इससे आपको मिलेगा GDP at market price. GDP at market price जब आपको मिलेगा, अगर आप उसमें क्या जोड़ दोगे, net factor income from abroad, तो आपको मिलेगा gross national product at market price, ठीक है। जी आपको मिलेगा gross national product at market price. और इसमें अगर आप gross national product at market price, इसमें आप फिर से डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्ट कर दो, आपको मिलेगा net national product at market price, ठीक है। इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप जो net national product at market price आपको मिला, आप इसमें सब्ट्रैक्ट करोगे net indirect taxes, net indirect taxes जो किसके इक्वल होता है, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज। जब आप इसमें ये सब्ट्रैक्ट करोगे आपको मिलेगा net national product at factor cost, जो कि होती है नेशनल इनकम, ठीक है। ये हो गया दूसरा मेथड जिससे हम जीडीपी भी कैलकुलेट करते हैं और जीडीपी की हेल्प से फिर हम नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं। ये मैंने आपको नेशनल इनकम भी कैलकुलेट करना सिखाया और जीडीपी कैसे कैलकुलेट करते हैं प्रोडक्ट मेथड से वो भी सिखाया। जो थर्ड मेथड होता है एक्सपेंडिचर मेथड, इससे हम जीडीपी कैसे कैलकुलेट करते हैं, इससे हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं GDP at market price is equal to consumption expenditure plus investment expenditure plus government expenditure plus exports minus imports. ये वैल्यूज आपको दी होंगी, ये वैल्यूज आपको यहाँ पुट करनी है और आपको gross domestic product at market price मिल जाएगा। और जैसा मैंने सेकंड मेथड में फिर बताया कि नेशनल इनकम कैसे कैलकुलेट करते हैं, वैसे ही आप फिर यहाँ से आगे प्रोसीड करोगे और आपको नेशनल इनकम की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। ये मैंने आपको थोड़ा थोड़ा ऊपर से बताया कि नेशनल इनकम कैसे कैलकुलेट करते हैं या जीडीपी क्या होता है और जीडीपी को कैसे कैलकुलेट करते हैं। अगर आपको ये समझ नहीं आया तो आप वीडियो को एक बार दो बार फिर से रिवाइंड करो और इसको समझने की कोशिश करो। अगर आपको समझ नहीं आया तो ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है इस टॉपिक में, मुझे लगा कि थोड़ा सा आपको इसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए तो इसलिए बता दिया, ठीक है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे, अब थोड़ा सा बजट भी देख लेते हैं, ठीक है। जो बजट होता है इसको जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने इसको बोला है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और ये आर्टिकल 112 में दिया हुआ है, ठीक है। बजट के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है रेवेन्यू बजट और दूसरा होता है कैपिटल बजट। इनको हम थोड़ा-थोड़ा ऊपर से देखेंगे, ठीक है। जो रेवेन्यू बजट होता है, जो रेवेन्यू बजट होता है इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है रेवेन्यू रिसीट्स और दूसरा होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है। ये आपको याद रखना है। जो रेवेन्यू रिसीट्स होते हैं ये ऐसी पेमेंट्स होती हैं, इससे गवर्नमेंट पे ना लायबिलिटी इंक्रीज होती है ना ही गवर्नमेंट के एसेट्स इंक्रीज होते हैं, ठीक है। इन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना एसेट्स पे ना लायबिलिटीज पे। और ये कैसी पेमेंट्स होती है, ये रेगुलर पेमेंट्स होती है और रेकरिंग पेमेंट्स होती है, ठीक है। रिवेन्यू रिसीट्स की एग्जाम्पल एक होती है, इसके दो टाइप्स होते हैं, टैक्स रेवेन्यू और non tax revenue. Tax revenue में एक तो आते हैं डायरेक्ट टैक्सेस, दूसरे आते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस, ये भी आपको याद रखना है। और नॉन टैक्स रेवेन्यू में क्या क्या आता है, नॉन टैक्स रेवेन्यू में आता है, नॉन टैक्स रेवेन्यू की एग्जाम्पल्स होती हैं, मान लो अगर इंटरेस्ट रिसीट्स, सरकार ने कोई लोन दिया है किसी स्टेट को और वहाँ से अगर जो इंटरेस्ट मिलता है वो नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है। और अगर आप कोई मान लो स्टैम्प पेपर आप बनवाते हो, उस पर आप फी पे करते हो, वो भी नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है, बिकॉज वो आप फी पे करते हो गवर्नमेंट को, ठीक है। और अगर सरकार ने कहीं पे इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उस पे जो डिविडेंड मिलता है या प्रॉफिट मिलता है वो भी नॉन टैक्स रेवेन्यू की कैटेगरी में आता है, ठीक है। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है जिससे गवर्नमेंट की डे टू डे मशीनरी काम करती है, फंक्शन करती है, ऐसी पेमेंट को हम बोलते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। जैसे एग्जाम्पल इसकी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की एग्जाम्पल होती है सैलरीज, जो पेंशन या सब्सिडीज वगैरह होती हैं, इनको बोलते हैं हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इससे गवर्नमेंट की डे टू डे फंक्शनिंग चलती है, ठीक है। सरकार रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से ही चलती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और अगर गवर्नमेंट ने कोई लोन उठाया है और उस लोन पे गवर्नमेंट जो इंटरेस्ट पेमेंट करती है, मतलब जो इंटरेस्ट पे करती है, वो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
अब जो कैपिटल रिसीट्स होती हैं वो क्या होती हैं? कैपिटल रिसीट्स और कैपिटल एक्सपेंडिचर, इन दोनों का रिश्ता जो है वो लायबिलिटीज और एसेट्स से है। कैसे, वो अभी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। कैपिटल रिसीट क्या होता है? कैपिटल रिसीट ऐसी पेमेंट होती है जिससे गवर्नमेंट की या तो लायबिलिटी इंक्रीज हो या तो गवर्नमेंट के एसेट्स डिक्रीज हो। बस इतना आपको याद रखना है। कैपिटल रिसीट वो पेमेंट होती है, वो पेमेंट रिसीट होती है जो जिससे गवर्नमेंट की या तो लायबिलिटी इंक्रीज हो या तो गवर्नमेंट के एसेट्स डिक्रीज हो। ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसकी एग्जाम्पल क्या है? इसकी एग्जाम्पल है, मान लो गवर्नमेंट ने बॉन्ड्स इशू किए, ठीक है, और बॉन्ड्स इशू किए और पैसा रेज किया। पैसा रेज जब किया गवर्नमेंट ने बॉन्ड्स की हेल्प से, तो गवर्नमेंट पे लायबिलिटी इंक्रीज हो गई। गवर्नमेंट की जब लायबिलिटी इंक्रीज हो गई तो इस ये इससे जो पेमेंट सरकार के पास आई उसको बोलते हैं हम कैपिटल रिसीट। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और एक एग्जाम्पल क्या हो सकती है, मान लो कोई पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जिसमें गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग है, गवर्नमेंट ने उस शेयर होल्डिंग को बेच दिया, यानी कि गवर्नमेंट की एसेट्स कम हुई। गवर्नमेंट की एसेट कम हुई, जो पैसा इससे आया वो भी कैपिटल रिसीट कहलाएगा। ठीक है, ये उसकी दूसरी एग्जाम्पल हो गई। I hope कि कैपिटल रिसीट आपको समझ आ गया होगा। फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? कैपिटल एक्सपेंडिचर ऐसी पेमेंट होती है जिससे गवर्नमेंट के या तो लायबिलिटी कम हो या तो गवर्नमेंट के एसेट्स इंक्रीज हो। बस इतना आपको याद रखना है। कैपिटल एक्सपेंडिचर ऐसी पेमेंट होती है जिससे गवर्नमेंट की या तो लायबिलिटी कम हो या तो गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट के एसेट्स इंक्रीज हो। ठीक है, इसकी एग्जाम्पल क्या है? इसकी एग्जाम्पल है कि मान लो गवर्नमेंट ने कोई लोन लिया था और उसने वो लोन रीपे कर दिया, यानी कि repayment of loan is an example of capital expenditure. और क्या इसकी एग्जाम्पल हो सकती है? और इसकी ये एग्जाम्पल हो सकती है कि मान लो गवर्नमेंट ने कोई बिल्डिंग बनवाई, हॉस्पिटल बनवाया, ठीक है, कोई ब्रिज बनवाया, ये सारे जो इस पे खर्चा आएगा उसको हम बोलेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर, बिकॉज इससे गवर्नमेंट के पास एसेट इंक्रीज हो गए। ठीक है, तो ऐसी, ऐसे खर्चे को हम बोलेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर। ठीक है, आई होप ये बजट आपको थोड़ा बहुत समझ आ गया होगा और इसमें जो कंपोनेंट्स होते हैं वो आपको थोड़ा बहुत समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया आप, आपको मैं फिर से बताऊंगा कि आप वीडियो को एक दो बार रिवाइंड करो, आप फिर से देखो मैंने क्या बताया और आई, I am sure कि आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, लगे हाथ हम डेफिसिट्स भी देख लेते हैं। पहला जो डेफिसिट होता है वो होता है रेवेन्यू डेफिसिट। रेवेन्यू डेफिसिट इसकी फॉर्मूला क्या होती है? इसकी फॉर्मूला होती है revenue expenditure minus revenue receipts, यानी कि revenue expenditure minus revenue receipts अगर हम करेंगे तो हमें रेवेन्यू डेफिसिट मिलेगा। और ये डेफिसिट क्या होता है मैं आपको बता दूं, डेफिसिट क्या होता है। डेफिसिट मान लो गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, और गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के पास कितना पैसा है? गवर्नमेंट के पास इलेवन हंड्रेड रुपीज़ है। अगर आप इनको सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको हंड्रेड रुपीज़ दिख जाएगा, यानी कि गवर्नमेंट का खर्चा बारह सौ है और गवर्नमेंट के पास सिर्फ कितना पैसा आया, ग्यारह सौ, यानी कि सौ रुपये कम है, खर्चा ज़्यादा है और सरकार के पास पैसा कम है। जो इनकी डिफरेंस है उसको बोलते हैं हम डेफिसिट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। रेवेन्यू डेफिसिट मैंने आपको बता दिया। इसके बाद आता है फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट में क्या होता है? फिस्कल डेफिसिट इसकी फॉर्मूला होती है total expenditure minus total receipts excluding borrowing, excluding borrowing. इसकी क्या मीनिंग होती है, थोड़ा सा आप सब्र रखो, मैं आपको अभी इलाबोरेट कर दूंगा कि ये क्या होता है। Fiscal deficit is equal to total expenditure minus total receipts excluding borrowing. Total receipts में क्या आता है? इसमें आता है टोटल एक्सपेंडिचर में क्या आता है? टोटल एक्सपेंडिचर में आता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और, और कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये दो एक्सपेंडिचर्स इसमें आते हैं, ठीक है। और ये जो टोटल रिसीट्स होता है इसको हम थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या होता है। टोटल रिसीट्स में क्या होता है, इसमें दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है रेवेन्यू रिसीट्स और दूसरा इसमें होता है non debt creating capital receipts. ये non debt creating capital receipts क्या होता है, ये आपको मैंने अभी बताया था। क्या बताया था? जो कैपिटल रिसीट है इसमें मैंने आपको बताया कि अगर कोई ऐसी पेमेंट जिससे गवर्नमेंट की या तो लायबिलिटी इंक्रीज हो या तो गवर्नमेंट का गवर्नमेंट के एसेट्स डिक्रीज हो, तो ऐसी पेमेंट को हम बोलते हैं कैपिटल रिसीट। अगर मान लो सरकार ने कोई एसेट बेच दिया और उससे जो पैसा सरकार ने रेज किया उससे सरकार पे कोई लायबिलिटी इंक्रीज नहीं हुई, ठीक है, एसेट कम हुआ लेकिन लायबिलिटी इंक्रीज नहीं हुई, ऐस, ऐसी या ऐसी पेमेंट रिसीट को हम बोलते हैं non debt creating capital receipt. क्यों? कैपिटल रिसीट है और इससे सरकार पे लायबिलिटी इंक्रीज नहीं हुई, ऐसी पेमेंट रिसीट को हम बोलते हैं non debt creating capital receipt, ठीक है। I hope ये भी आपको समझ आ गया होगा। तो अब हम क्या लिखेंगे, अब हम लिखेंगे fiscal deficit is equal to revenue expenditure plus plus capital expenditure. ये हो गया टोटल एक्सपेंडिचर माइनस, और यहाँ पे क्या होता है ब्रैकेट में, revenue receipts plus non debt creating capital receipts, ठीक है। अगर हम इस माइनस से इस ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, हमें मिलेगा revenue expenditure plus, plus capital expenditure minus revenue receipts minus non debt creating capital receipts, ये हमें मिलेगा। और अगर आप इसको देखोगे, अगर आप इसको देखोगे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू रिसीट्स, ये यहाँ पे माइनस है। पहले ही मैंने आपको बताया था revenue expenditure minus revenue receipts क्या होता है, वो होता है रेवेन्यू डेफिसिट। इस फॉर्मूला को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। कैसे? वो हम इसको लिख सकते हैं रेवेन्यू डेफिसिट, ये क्या है, revenue expenditure minus revenue receipts, ये दो इसमें आ गए, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या लिखा, कैपिटल एक्सपेंडिचर, उसके बाद non debt creating capital receipts. ये फॉर्मूला आ गई किसकी, फिस्कल डेफिसिट की। अगर आप देखोगे तो आपको ये दिख जाएगा कि revenue deficit is part of fiscal deficit, all right. और अगर रेवेन्यू डेफिसिट ज़्यादा हुआ किसमें, फिस्कल डेफिसिट में अगर ये वाला पोर्शन ज़्यादा हुआ तो इसका मतलब ये हुआ कि सरकार बहुत पैसा सैलरीज, पेंशन, सब्सिडीज वगैरह में खर्च कर रही है और कम पैसा यूटिलाइज कर रही है एसेट्स क्रिएट करने में, या कैपिटल फॉर्मेशन कम हो रही है, ठीक है। ये आपको याद रहना चाहिए। इसके बाद एक और डेफिसिट क्या होता है, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। इसकी मीनिंग क्या होती है, रेवेन्यू डेफिसिट में अगर हम वो ग्रांट्स सब्ट्रैक्ट कर दें जो ग्रांट्स कैपिटल फॉर्मेशन के लिए यूज हुई हैं, रेवेन्यू डेफिसिट में वो हम हटा दें तो आपको मिल जाएगा क्या, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, ठीक है। ये भी आपको फॉर्मूला याद रखनी है। इसके बाद लास्ट में जो डेफिसिट हमारे पास बचता है वो है प्राइमरी डेफिसिट, और ये किसके इक्वल होता है, अगर हम फिस्कल डेफिसिट में से इंटरेस्ट पेमेंट्स हटा दें तो हमें जो डेफिसिट मिलता है उसको बोलते हैं प्राइमरी डेफिसिट। ये इंटरेस्ट पेमेंट्स होती है जो पास्ट में सरकार ने लोन्स उठाए थे उस पे जो सरकार इंटरेस्ट पेमेंट करती है, इस साल के फिस्कल डेफिसिट में जो इंटरेस्ट पेमेंट सरकार पे करेगी अगर हम उसको हटा दें तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा प्राइमरी डेफिसिट। आई होप ये डेफिसिट्स भी आपको समझ आ गए होंगे, ठीक है। I have tried my best to make it simple for you, ठीक है। अगर समझ आया तो ठीक, नहीं आया तो आप इसको फिर से देख लो, I hope आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा मैंने ओवरव्यू दे दिया आपको नेशनल इनकम का और जीडीपी कैसे कैलकुलेट करते हैं, थोड़ा सा बजट का और थोड़ा सा टाइप्स ऑफ डेफिसिट्स का, ठीक है।
तो चलते हैं आगे। इसके बाद हम देखेंगे जो फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 था, इसके लिए जो बजट था UT of Jammu and Kashmir का, वो था रुपीज़ 1.08 लाख करोड़। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और जो टैक्स टू जीडीपी रेशो था फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 के लिए, वो था 8.10%। जितना एक स्टेट या एक कंट्री का टैक्स टू जीडीपी रेशो जितना ज़्यादा होगा, ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि इस कंट्री की टैक्स कितनी किटी टैक्स किटी कितनी बड़ी है, मतलब टैक्स पेयर्स कितने हैं। अगर इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी यानी कि न्यूमरेटर बड़ा है, अगर न्यूमरेटर बड़ा है इसका मतलब टैक्स पे करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं या सरकार की टैक्स किटी बड़ी है, टैक्स बहुत ज़्यादा आता है सरकार के पास। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक ग्रांट भी प्रपोज की थी। वो, वो ग्रांट कितनी की थी? वो थी रुपीज़ 30,575 करोड़ की। ठीक है, you have to remember this figure as well. ठीक है, ये अगर आप न्यूज़पेपर की कटिंग देख सकते हो, वो है centre okays rupees 1.08 lakh crore budget to spur growth and create jobs in Jammu and Kashmir. Financial year 2022-2023 के लिए जो जम्मू एंड कश्मीर का बजट है वो है रुपीज़ 1.12 लाख करोड़। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये तीसरी बार हुआ है कि जो जम्मू एंड कश्मीर का बजट है वो पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया गया, बिकॉज, अ, जो जम्मू एंड कश्मीर यूटी है यहाँ पे अभी कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है, उसकी वजह से तीसरी बार जो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया है वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर, अ, यूटी का बजट प्रेजेंट किया गया। ठीक है, थोड़े से इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम देख लेते हैं। वो ये है कि जो महाराष्ट्र स्टेट है इसका <clears throat> सबसे highest gross state domestic product है among 33 Indian states and union territories. Union territories और स्टेट्स में सबसे ज़्यादा किस स्टेट का ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है या जीडीपी किस स्टेट का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है, वो है महाराष्ट्र। ठीक है, और पर कैपिटा इनकम किस स्टेट का सबसे ज़्यादा है? पर कैपिटा इनकम सबसे ज़्यादा गोवा का है। और जो जम्मू एंड कश्मीर की एक कंपनी है उसका नाम है सर्वेश्वर फूड्स, ये एक स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज है। ये पहली स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज बनी जम्मू एंड कश्मीर की to make its debut in capital market by getting listed on the national stock exchange. ठीक है, जो कंपनी लिस्ट होती है स्टॉक एक्सचेंज पे तो आप उसके शेयर्स खरीद सकते हो। ठीक है, खरीद भी सकते हो और बेच भी सकते हो।
थोड़ी बहुत मैं आपको डेफिनेशन बता बता दूँ कि माइक्रो किसको बोलते हैं, स्मॉल किसको बोलते हैं और मीडियम एंटरप्राइज किसको बोलते हैं, ठीक है। इसमें दो क्राइटेरिया होते हैं, एक होता है इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया, दूसरा होता है टर्नओवर का क्राइटेरिया। माइक्रो उस एंटरप्राइज को बोलते हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट एक करोड़ की हो और टर्नओवर पाँच करोड़ तक का हो, ठीक है। स्मॉल एंटरप्राइज किसको बोलते हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट दस करोड़ तक की हो और टर्नओवर पचास करोड़ तक का हो। और जो मीडियम एंटरप्राइज होती है उसमें इन्वेस्टमेंट फिफ्टी करोड़ तक होती है और टर्नओवर टू हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ तक का होता है। इस टेबल को आप कैसे याद रखोगे? इस टेबल को आप ऐसे याद रखोगे। <clears throat> जस्ट ए मिनट, मैं आपको बता देता हूँ। आप क्या करोगे, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप ऐसे टेबल बनाओगे, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज, ठीक है। उसके बाद आप ऐसे ये <clears throat> जैसे आप टिक टैक टो खेलते थे बचपन में तब वैसे ही ये बनाना है। यहाँ पे लिखना है एक, उस दस और पचास, और इसको फाइव फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है, वन फाइव ज़ार फाइव, इसको भी फाइव से टेन फाइव ज़ार फिफ्टी, और इसको भी फाइव से fifty into five two hundred and fifty. ये सारी फिगर्स करोड़ में होती हैं। ये आपका टेबल बन के तैयार हो गया। माइक्रो एंटरप्राइज इन्वेस्टमेंट वन करोड़ और turnover five crore, small investment up to ten crore और टर्नओवर अप टू फिफ्टी करोड़, और medium enterprise investment up to fifty crore and turnover up to two hundred and fifty crore. जो अभी micro small and medium enterprise के यूनियन मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है नारायण राणे। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। ऑल राइट, अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज और इंस्टीट्यूशंस बता देता हूं जम्मू एंड कश्मीर के। जो जो पॉइंट मैं हाईलाइट करूंगा बस आपको वही याद रखना है, ठीक है। एग्जाम पर्पस के लिए आपको सीधा क्वेश्चन दिख जाएगा एग्जाम में। सबसे पहले कारपेट मेकिंग इंडस्ट्री हम देखेंगे। इस इंडस्ट्री को किसने स्टार्ट किया? कारपेट वीविंग को स्टार्ट किया, मतलब हेल्प किया सबसे ज़्यादा किसने? सुल्तान जैनुल आबिदीन, जिनको हम कॉमनली कश्मीर में पहले पुराने ज़माने में बड़शाह भी बोलते थे। इनका रीन कहाँ से स्टार्ट होता है? 1420 से 1470 तक। 50 साल इन्होंने कश्मीर पे हुकूमत की है, ठीक है। और इन्होंने पर्शिया से क्राफ्ट्समैन लाए थे वैली में, और जिन्होंने लोकल्स को ट्रेन किया किस आर्ट में? कारपेट वीविंग के आर्ट में, ठीक है। लेकिन जो बड़शाह के, जो बड़शाह का रीन ख़त्म हुआ तब जो वैली के कारपेट थे उन्होंने काफ़ी सेटबैक सफ़र किया। और एटीन सेंचुरी में जब मुगल्स आए तो जो मुग़ल एम्पायर जहांगीर था, मुग़ल एम्पायर जहांगीर के टाइम में फिर से कारपेट जो ये आर्ट था ये रिवाइव हुआ। और इस टाइम पे जो मुग, मुग़ल एम्पायर जहांगीर है इसके टाइम पीरियड को बोलते हैं golden age for the craft. और इसी टाइम जो लंदन में क्रिस्टल पैलेस एग्जीबिशन था 1851, वहाँ पे भी कश्मीर के कारपेट्स को एक बार डिस्प्ले पे रखा गया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है।
और जो गवर्नमेंट है, इन्होंने गवर्नमेंट ने एस्टैब्लिश किया Indian Institute of Carpet Technology at Srinagar in the year 2004। ये भी आपको याद रखना है। स्पोर्ट्स इंडस्ट्री किसने शुरू करवाई कश्मीर में? अल्लाह बख्श। ये कहाँ के थे? ये थे सियालकोट के। और इन्होंने पहला यूनिट कहाँ पे एस्टैब्लिश किया? संगम हालमुला में। और ये जो पहला यूनिट था ये पहले हॉकी स्टिक्स ज़्यादा प्रोड्यूस करता था as compare to cricket bats, ठीक है। लेकिन बाद में धीरे धीरे ट्रेंड चेंज हो गई और क्रिकेट बैट्स ज़्यादा बनने स्टार्ट हो गए। और जो क्रिकेट बैट फैक्ट्रीज हैं डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग की जो संगम में है, ये वर्ल्ड फेमस है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। वर्ल्ड फेमस कैसे है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये आप अगर न्यूज़पेपर की कटिंग देख सकते हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है this T twenty world cup Oman will bat with Kashmir willow. जो, जो ICC T twenty world cup 2021 UA United Arab Emirates और ओमान ने होस्ट किया था, वहाँ पे जो ओमान की क्रिकेट टीम है कुछ प्लेयर्स ने कश्मीर विलो के बैट्स को खेलने के लिए यूज़ किया था, ठीक है। इसीलिए Kashmir cricket bats are world famous, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। जो सीमेंट इंडस्ट्री है कश्मीर में, पहला सीमेंट प्लांट कश्मीर का कौन सा था? जे एंड के सीमेंट्स लिमिटेड। और ये, ये एक गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी थी और इसको स्टार्ट किया गया था दिसंबर 1974 में। इस प्लांट ने कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ सीमेंट कब से स्टार्ट की? इसने स्टार्ट की नाइनटीन हंड्रेड एंड अप्रैल 1982। और जो सीमेंट का नाम था, कमर्शियल नेम, वो था जहलम ब्रांड सीमेंट, ठीक है। और जो सीमेंट कैपिटल है कश्मीर की वो है खरिव पुलवामा, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर बैंक को इनकॉर्पोरेट किया था फर्स्ट अक्टूबर 1938 को महाराजा हरि सिंह ने, और इनिशियल पेड अप कैपिटल थी रुपीज फाइव लाख। जब 1947 में इंडिया और पाकिस्तान अलग हो गए, ठीक है, जब पार्टीशन हुआ, पार्टीशन के बाद जो दो ब्रांचेस, तब उस पार्टीशन के टाइम पे 10 ब्रांचेस थी जम्मू एंड कश्मीर की, और दो ब्रांचेस जो कि एक थी मुजफ्फराबाद में, दूसरी थी मीरपुर में। मीरपुर कैपिटल किसकी है? मुजफ्फराबाद की, ठीक है। यहाँ पे एक ब्रांच, यहाँ पे एक ब्रांच, ये कह, ये किस तरफ आ गई? ये आ गई पाकिस्तान की तरफ, और जो कैश था और बाकी एसेट्स थे वो इधर ही रह गई जम्मू एंड कश्मीर की। दो ब्रांचेस लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार आ गई along with cash and other assets, और वो वही रह गए, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। और रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर के जो मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ थे वो पहले थे, अ, जहाँ तक मुझे याद है आर के छिब्बर थे, और उनको I think वो रिटायर हो गए और उनकी जगह किन को अपॉइंट किया गया? बलदेव प्रकाश को। और जो टैगलाइन है जम्मू एंड कश्मीर बैंक की वो है सर्विंग टू एम्पावर, खुद खिदमत से खुददारी। ये भी आपको याद रखना है।
और ये रिसेंट की एक न्यूज़ है कि government of UT of Ladakh को आरबीआई की तरफ से परमिशन मिल गई कि वो 8.23% स्टेक एक्वायर कर सकता है जम्मू एंड कश्मीर बैंक में। ये भी आपको याद रखना है। जम्मू एंड कश्मीर सिडको यानी कि Jammu and Kashmir state industrial development corporation, इसको इनकॉर्पोरेट किया गया 1969 में। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव है to promote and develop medium and large scale industries in the UT of Jammu and Kashmir, ठीक है। और जो सीकॉप होती है, इसका, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है Jammu and Kashmir small scale industries development corporation limited, और इसको इनकॉर्पोरेट किया गया इन द ईयर 1975। और सीकॉप का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? सीकॉप का ऑब्जेक्टिव होता है प्रमोट करना और डेवलप करना small scale industries in the UT of Jammu and Kashmir. अब ये स्टेट नहीं है, in the UT of Jammu and Kashmir, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। अगर आपको इसमें कुछ भी याद नहीं रहा, बस ये डेट्स आपको रट्टा मारना, मारना है, इन डेट्स का आपको रट्टा मारना है, ठीक है। और इनकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। Jammu and Kashmir energy development agency, इसको सेटअप किया गया इन द ईयर 1989 और department of science and technology Jammu and Kashmir government के अंडर ये एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी आती है, ठीक है। Jammu and Kashmir entrepreneurship development institute, इसको एस्टैब्लिश किया गया government of Jammu and Kashmir में, कश्मीर ने इन मार्च 1997 और इसका एम क्या था कि एंटरप्रेन्योरशिप को स्टेट में इनकरेज किया जाए, ठीक है। लेकिन इसने कब से फंक्शन करना स्टार्ट किया? इसने रेगुलर एक्टिविटीज करना फरवरी 2004 से स्टार्ट कर दिया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। Jammu and Kashmir infrastructure development finance corporation limited, इसको एस्टैब्लिश किया गया 5 सितंबर 2018 और इसको एस्टैब्लिश क्यों किया गया? क्योंकि गवर्नमेंट ने एक सर्वे किया और उस सर्वे में गवर्नमेंट ने ये पाया कि 6000 प्रोजेक्ट्स हैं जो कि पड़े हुए हैं, जिन पे कोई प्रोग्रेस नहीं है, ठीक है। और उनको, अ, स्पीड अप करने के लिए और उनके लिए जो कैपिटल है वो एडिकेट कैपिटल, अ, मतलब रेज करने के लिए गवर्नमेंट ने एक कॉरपोरेशन बनाई जिसका नाम है Jammu and Kashmir infrastructure development finance corporation limited. क-, कब किया ये डेट यहाँ पे मेंशन्ड है, ठीक है। और इस कॉरपोरेशन का टारगेट है कि इसको रेज करने हैं लोन्स अप टू 8000 करोड़ और लोन्स रेज करने के बाद इन प्रोजेक्ट्स को फंड किया जाएगा उस लोन की हेल्प से। और इस कॉरपोरेशन के अभी प्रेजेंट में जो चेयरमैन हैं उनका नाम है अरुण कुमार मेहता, जो कि अभी चीफ सेक्रेटरी हैं union territory of Jammu and Kashmir के, ठीक है।
Jammu and Kashmir trade promotion organisation, इसको इनकॉर्पोरेट किया गया। ये एक जॉइंट वेंचर है किसका? Government of Jammu and Kashmir का, इंडियन ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन का, export promotion council for handicrafts का और कारपेट एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल का। और इसको कब इनकॉर्पोरेट किया गया? थर्टीएथ मई 2018, ठीक है। ये एक जॉइंट वेंचर है, ये भी आपको याद रखना है। Jammu and Kashmir industries limited, ये एक स्टेट गवर्नमेंट की कंपनी है और इसको इनकॉर्पोरेट किया गया फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1963, ठीक है। और इंडस्ट्रियल ग्रोथ सेंटर कहाँ पे है? लासीपुरा पुलवामा, पुलवामा, ये भी आपको याद रखना है। ये जो लासीपुरा है पुलवामा में, लासीपुरा पुलवामा में steel authority of India limited ने 150 करोड़ का प्रोसेसिंग प्लांट लगाने का सोचा था 2008 में। उसकी फाउंडेशन स्टोन भी ले की थी किसने? रामविलास पासवान, जो उस टाइम के स्टील मिनिस्टर थे, ठीक है। लेकिन उसके बाद जो steel authority of India limited है उन्होंने उस प्रोजेक्ट को डंप किया, मतलब बोला कि हम यहाँ पे प्रोसेसिंग प्लांट नहीं लगवाएँगे बिकॉज हमारा इससे काफ़ी लॉस होगा, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, रिसेंट डेवलपमेंट ये है कि जो जे एस डब्ल्यू स्टील है वो अब सेटअप करेगा 150 करोड़ का steel plant in south Kashmir Pulwama district, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जो सिल्क इंडस्ट्री है उसकी जो पहली फैक्ट्री है वो कहाँ पे स्टार्ट की गई थी? Solina area of Srinagar in 1897। किसके अंडर? एक ब्रिटिशर थे जिनका नाम था सी डब्ल्यू वॉल्टन और ये एक वेल नोन सेरिकल्चरिस्ट थे, ठीक है। और जो department of geology and mining है इन जम्मू एंड कश्मीर, इसको एस्टैब्लिश किया गया इन द ईयर 1960, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ये आप क्या पढ़ा रहे हैं economy of J and K में? Economy of J and K में जो इंडस्ट्रीज या इंस्टीट्यूशंस मैं, मैंने आपको बताए हैं ये इन वन वे और द अदर हेल्प करती है स्टेट की जीडीपी में, यानी कि स्टेट की जीडीपी में कंट्रीब्यूट करती है यही इंडस्ट्रीज या institutions in one way और द अदर। और मैंने ऑब्जर्व किया है पुराने पेपर्स में jkssb ने इकोनॉमिक, economy of J and K में इनसे ही क्वेश्चंस पूछे हैं, इसीलिए हम ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये मत सोचना कि ये इसमें रेलेवेंट नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स जो जम्मू एंड कश्मीर में पाए जाते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि लाइमस्टोन। लाइमस्टोन जो होता है ये यूज होता है in the manufacturing of cement और पेपर और ग्लास और ब्लीचिंग पाउडर में। और ये कहाँ कहाँ पे मिलता है? ये मिलता है कठुआ, उधमपुर, राजौरी एंड पुंछ। बॉक्साइट क्या होता है? ये और होता है एल्यूमिनियम का, यानी कि बॉक्साइट से हमें एल्यूमिनियम मिलता है। और ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है? उधमपुर एंड रामबन, ठीक है।
कोल सबको पता ही है, इट इज़ अ फ्यूल, और ये कहाँ पे पाई जाती है? उधमपुर एंड रजौरी। मैग्नेसाइट ये किस में यूज़ होता है? ये रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स जो फर्नेसेस में यूज़ होती है उसको बनाने में ये मिनरल यूज़ होता है, और ये कहाँ पे पाया जाता है? उधमपुर में। डोलोमाइट ये भी रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स बनाने में यूज़ होता है, और ये कहाँ पे पाया जाता है? रियासी, रजौरी एंड उधमपुर, ठीक है। चाइना क्ले ये सेरामिक्स में यूज़ होता है और पोट्री में यूज़ होता है, और ये डोडा और उधमपुर में, डोडा और उधमपुर में ये पाया जाता है, ठीक है। ग्रेफाइट ये पेंट्स में यूज़ होता है और ये पाया जाता है बारामूला में। ग्रेनाइट ये एक डेकोरेटिव बिल्डिंग स्टोन है, ये मिलता है गांदरबल, बारामूला, पुंछ एंड डोडा में। क्वार्ट्जाइट ग्लास इंडस्ट्री में यूज़ होता है और ये मिलता है अनंतनाग, बारामूला एंड कुपवाड़ा में। सैफायर एक प्रेशियस स्टोन होती है और ये मिलती है कहाँ पे? डोडा, डोडा के पडर एरिया में। जिप्सम सीमेंट में यूज़ होता है, ये मिलता है बारामूला, कठुआ, रामबन एंड डोडा में, ठीक है। और मार्बल ये भी एक डेकोरेटिव बिल्डिंग स्टोन है और ये कहाँ पे मिलती है? मिलता है, ये मिलता है कुपवाड़ा में, ठीक है। ये मिनरल्स हमने इसलिए पढ़े बिकॉज मिनरल्स से भी, अ, जो जे एंड के की जीडीपी है वो जे एंड के जीडीपी अगर हम जो जे एंड के स्टेट है जो मिनरल्स बेचती है वहाँ से जो पैसा मिलता है वो भी कंट्रीब्यूट करता है इन द जीडीपी, इसीलिए हमने जी-, ये मिनरल्स भी देखे बिकॉज इकोनॉमिक जियोग्राफी, ये इकोनॉमिक, ये इकोनॉमिक जियोग्राफी में आता है, ठीक है, इकोनॉमिक जियोग्राफी में ये आता है, ठीक है। तो इस टॉपिक में मुझे लगता है कि इतना ही इंपॉर्टेंट है और जो मैंने पढ़ाया I think it is more than enough in this topic, ठीक है। आपको इस टॉपिक की PDF फाइल मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इस PDF फाइल को डाउनलोड कर लो, अपनी हैंडराइटिंग में ए फोर साइज शीट पे शॉर्ट नोट्स बना लो और एग्जाम में आपको इसी से अगर इस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आता है तो वो इसके बाहर किसी टॉपिक से मुझे नहीं लगता कि किसी सब टॉपिक से आएगा, ठीक है। तो आई होप आपने आज काफ़ी कुछ नया सीखा होगा और आपको काफ़ी मज़ा आया होगा, ठीक है। तो अगर आपने आज कुछ नया सीखा, ठीक है, तो आप लाइक कर सकते हो इस वीडियो को, इसको शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप एज़ यूजुअल इसको डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक से मुझे पता चलेगा कि मुझे अपने लेक्चर्स में इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये, अ, कमेंट किया था कि सर आपकी वॉइस काफ़ी लो है वीडियो में, तो आज मैंने थोड़ा सा चिल्लाया है, अब मुझे पता नहीं है कि साउंड कैसे आई है, आई होप पहले से बेटर होगी, ठीक है। तो take care and I hope to see you in my next video very soon. फ़ी अमानिल्लाह।